या फिर मेरा पूरा सामान बखेर देगी, या जो मल्टीमीटर वगैरह रखे हुए हैं। देखना फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, यार कहाँ जाएगी भाई, <laughs> लगा लेने दे यार, काफ़ी दबा के रखना होगा इसको। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं technical sokil. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसी power supply बनाने जा रहे हैं जिसके द्वारा आप यार कोई भी चीज चलाओ, कुछ भी चलाओ, कोई भी battery चार्ज करो, कुछ भी चार्ज करो, और ये power supply बनेगी बहुत ही तगड़ी। साथ ही फ्रेंड्स, इसको बनाने के बाद ये आपके लाइफ टाइम काम में आने वाली है और 3000 रुपये से 7-8 हज़ार रुपये तक बिल्कुल आसानी से आप बचा लोगे अगर आप इस power supply को बना लेते हो, और बिल्कुल सस्ते में ये बनके तैयार हो जाएगी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है फ्रेंड्स। और अभी तक भी जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो पीसी के अंदर SMPS लगी होती है, यहाँ पर पीछे की तरफ लगी होती है। तो ये रही फ्रेंड्स हमारी सेकंड हैंड SMPS। Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो वायरिंग है इसको सबसे पहले देखिए मैं इस तरीके से खोल लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, जितने भी ये सॉकेट है इन सबको मैं कट कर लेता हूँ यहाँ से। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये जो SMPS है बिल्कुल आसानी से 150 के अंदर मिल जाएगी आपको कंप्यूटर रिपेयरिंग शॉप से। तो हो सकता है 10-20 रुपए ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन यही रेट है फ्रेंड्स वैसे। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स हमने ये सारे सॉकेट हटा दिए हैं, ठीक है। तो वैसे तो फ्रेंड्स ये सारे वायर मुझे SMPS के अंदर से हटाने हैं, लेकिन यहाँ पर मैं सॉकेटों को इसलिए कट किया हूँ ताकि आपको मैं अच्छे से समझा सकूँ कि ये जो येलो वाले वायर है ये पॉजिटिव 12 वोल्ट के लिए है, सारे जो ब्लैक वाले वायर है ये है ग्राउंड के लिए, सारे जो रेड वाले वायर है ये है पॉजिटिव 5 वोल्ट के लिए, सारे जो ऑरेंज वाले वायर है वो है पॉजिटिव 3.3 वोल्ट के लिए। इसी तरह से फ्रेंड्स यहाँ पर ये सिंगल वायर है ब्लू वाला, ये है -12 वोल्ट के लिए। इसी तरीके से ये जो पर्पल वाला वायर है ये है पॉजिटिव 5 वोल्ट के लिए, लेकिन इसके अंदर जो आउटपुट निकलते हैं वो सिर्फ 2 एम्पियर निकलते हैं, और जो रेड वाला 5 वोल्ट है इसके अंदर से निकलते हैं 25 एम्पियर। इसी तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो ब्राउन वाला वायर है इसके अंदर निकलते हैं पॉजिटिव 3.3 वोल्ट, लेकिन इसके अंदर भी एम्पियर कम है, सिर्फ 2 एम्पियर के लगभग। और इस ग्रे वाले वायर के अंदर निकलते हैं -5 वोल्ट। अब बचा यहाँ पर ये ग्रीन वाला वायर। तो ये वाला वायर फ्रेंड्स जैसे ही हम ब्लैक वाले किसी भी वायर के साथ में टच करेंगे हमारी ये SMPS चालू हो जाएगी। तो चलिए फिलहाल मैं इस SMPS को खोल लेता हूँ जल्दी से। तो आप सोच रहे होंगे कि यार मुकेश भाई ये SMPS तो बिल्कुल नई की तरह दिख रही है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि इस SMPS को मैंने पहले ही खोल लिया था और इसको मैंने अंदर से ब्लोअर से चमका दिया है और साथ ही मैंने बाहर से चमका दिया है इसको थिनर वगैरह से। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका जो बोर्ड है इसको हम बाहर निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर एक बार हम फैन का वायर हटा देंगे। ये देखिए, ये इस फैन का वायर है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जितने भी वायर है इन सबको हम एक बार हटा लेंगे और सिर्फ इसके अंदर हम ग्रीन वाला वायर छोड़ देंगे, यानी कि ये वाला। और इसके अंदर फ्रेंड्स हम 3 वायर नए जोड़ेंगे, जो कि एक ब्लू की जगह लगेगा, एक येलो की जगह और एक ब्लैक की जगह। लेकिन फ्रेंड्स वो तीनों वायर हम अच्छी क्वालिटी के लेंगे, मोटे वायर लेंगे, कम से कम 2.5 स्क्वायर mm। और देखिए फ्रेंड्स, जैसे हम इन सब वायरों को हटा लेंगे तो हमें पता भी चल जाएगा कि कौन सा वायर कहाँ पर लगा हुआ है। वो कैसे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये ग्राउंड लिखा हुआ है ब्लैक वायर के लिए, पॉजिटिव 12 वोल्ट लिखा हुआ है येलो वाले वायर के लिए और नेगेटिव 12 वोल्ट लिखा हुआ है ब्लू वाले वायर के लिए। तो सारे वोल्टेज यहाँ पर इंगित है, तो आपको वायर हटाने में और लगाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए बिना देरी किए ये वायर हटा लेते हैं हम। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सारे वायर हटा लिए हैं, सिर्फ ये दो वायर रखे हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमें ये ब्लैक वाला वायर ही रखना होगा एक सिंगल, इसकी जगह कोई मोटा वायर नहीं लगाना है, क्योंकि यार हम लोग भी प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो अब हमें सिर्फ दो ही वायर लगाने हैं, एक रेड वाला और एक ब्लू वाला। तो रेड वाला रहेगा +12 वोल्ट के लिए और ब्लू वाला रहेगा -12 वोल्ट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम अच्छी क्वालिटी के मोटे वायर ले लेंगे इस तरीके से। और अब देखिए जल्दी से मैं इनको सोल्डरिंग कर देता हूँ, जैसा कि मैंने आपको वोल्टेज बताया था उस हिसाब से। और वैसे फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, जितनी भी वायरिंग है उन सबकी वोल्टेज और एम्पियर यहाँ पर लिखे हुए भी है। ये देखिए सबकी डिटेल यहाँ पर लिखी हुई है। तो येलो वाला जो वायर है +12 वोल्ट वाला, उसमें आएंगे 18 एम्पियर और ब्लू वाला वायर -12 वोल्ट के साथ में 0.5 एम्पियर। तो इस एम्पियर से तो हमें कोई मतलब नहीं है, हम इस वोल्टेज को इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमें इन दोनों वोल्टेज को मिलाकर 24 वोल्टेज करना है, यानी कि हमारी यह power supply बन जाएगी 24 वोल्ट और 18 एम्पियर की। तो आप अनुमान लगा सकते हैं फ्रेंड्स इस power supply से हम क्या क्या कर सकते हैं। बाकी मैं आपको इससे प्रैक्टिकली करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए जल्दी से इन दोनों वायरों को हम जोड़ लेते हैं। तो दोनों वायर मैंने वोल्टेज के हिसाब से जोड़ लिए हैं, देख सकते हैं। और अब देखिए इस पीसीबी को मैं जल्दी से वापस से कस देता हूँ। और देखिए ये जो फैन का वायर है इसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर ही देंगे इस सॉकेट के अंदर। तो यार आप खुद हैरान रह जाओगे कि एक डेस्कटॉप की SMPS के द्वारा हम 3000 रुपये तक की power supply बना सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेंगे एक DC buck converter, 7 से 40 वोल्ट हम इसके अंदर इनपुट दे सकते हैं और 1.2 से लेके 35 वोल्टेज तक हम इसके अंदर से ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर लेंगे हम एक DC volt meter. ये देखिए फ्रेंड्स और ये इसके दोनों वायर है। तो इसमें वोल्टेज और एम्पियर दोनों शो करेगा और इसके अंदर हम 0 से 100 वोल्टेज तक इनपुट दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लेंगे डीसी स्विच और दो लेंगे इस तरह की नॉब। तो ये कहाँ पर लगेगी वो भी आपको आगे पता चल जाएगा। तो फिलहाल फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये वाले जो आइटम है इनको हम फिक्स करेंगे इसके अंदर, यानी कि हमें इसकी कटिंग करनी है ताकि हम इनको अच्छे से सेट कर सके। तो चलिए फ्रेंड्स इनके लिए हम जल्दी से मार्क कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इतने सारे ये मार्क कर लिए हैं। तो यहाँ पर लगेगा वोल्ट मीटर, यहाँ लगेगा स्विच, यहाँ पर पोटेंशियोमीटर, यहाँ पर नेगेटिव पॉजिटिव आउटपुट और यहाँ पर लगेगी एलईडी। तो चलिए इन दोनों की कटिंग तो मैं मैनुअली कर लेता हूँ और इनके होल कर लेंगे हम ड्रिल मशीन के द्वारा। तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज यार भाई के वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो कटिंग तो हमने कर लिया फ्रेंड्स, और अब देखिए ये जो होल है इनको भी हम कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कुछ इस हिसाब से हमने कटिंग भी कर ली है और होल भी निकाल दिए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम इस वोल्ट मीटर को यहाँ पर फिक्स करते हैं और देखिए इसकी वायरिंग भी मैं लगा लेता हूँ, ठीक है। और अब कर देंगे हम इसके अंदर फिक्स। और अब देखिए ये जो स्विच है इसको भी हम फिक्स कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए स्विच के कनेक्शन तो हम कर देते हैं। यहाँ पर जो ग्रीन और ब्लैक वाला वायर है इसको हम स्विच के दोनों पॉइंटों पे लगा देंगे, जिससे हमारी power supply ऑन और ऑफ होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो डीसी बक कन्वर्टर है इसके अंदर से हम तीन चीजें बाहर की तरफ निकालेंगे। मतलब कनेक्ट तो इसी के रहेगी लेकिन हम उनको थोड़ा सा बाहर निकाल लेंगे अलग से वायरिंग जोड़ के। तो दो तो हो गई फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो मल्टी टर्न पोटेंशियोमीटर है, और एक हो गई फ्रेंड्स इसके अंदर जो एलईडी लगी हुई है ये। तो ये जो मल्टी टर्न पोटेंशियोमीटर है मार्केट के अंदर भी मिलते हैं, जो गोल वाले आते हैं इस तरह के, और वो इसी कलर के होंगे, लेकिन फ्रेंड्स वो काफ़ी महंगे मिलते हैं, इसीलिए फ्रेंड्स हमें ये जुगाड़ करना पड़ रहा है बाहर की तरफ लगा के।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से हमने इनको लंबा कर लिया है। और अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर ये जो दोनों पोटेंशियोमीटर है इनको हम बीच सेंटर में यहाँ पर फिक्स करेंगे, ठीक है, अंदर की साइड से यहाँ पर फिक्स करेंगे। तो ये वाला जो पोटेंशियोमीटर है ये है वोल्टेज के लिए और ये वाला एम्पियर के लिए। तो हम यहाँ पर रखेंगे वोल्टेज वाला और यहाँ पर रखेंगे एम्पियर वाला। तो इनको फिक्स करने के लिए यहाँ पर मैं इंस्टेंट ग्लू का यूज करूंगा। फ्रेंड्स ध्यान रहे कि हमें इस टर्मिनल पे इंस्टेंट ग्लू नहीं लगानी है, नहीं तो ये पोटेंशियोमीटर जाम हो जाएगा, काम नहीं करेगा। और अब देखिए यहाँ पर ये जो दोनों नॉब है इनको हम यहाँ पर फिक्स करेंगे, लेकिन इसके लिए फ्रेंड्स हमें एक जुगाड़ करना पड़ेगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये है यूज्ड फर्नर जो कि छोटी आरी का है। अब देखिए इसके होल के अंदर हम इसको बीच सेंटर के अंदर फिक्स करेंगे इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमें आइडिया लग गया कि ये इतना आएगा, तो यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर इसको कट करना होगा। तो एक बार मैं इसको निकाल लेता हूँ वापस से, और इसी तरह के दो टुकड़े कर लेने हैं हमें। अब इन दोनों को इनके बीच सेंटर में हम फिक्स कर देते हैं सबसे पहले। और देखिए ये साइज भी इसके अच्छे से बैठ रही है, ये देखिए, ठीक है। और इसी तरीके से हम इसके अंदर भी फिक्स कर देंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स दोनों को हमने इस तरीके से कर लिया है। और अब देखिए इनको हम लगाएंगे कैसे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो माइनस का निशान है तो ये मेल माइनस इस फीमेल माइनस के अंदर फिक्स हो जाएगा। तो चलिए मैं इनको इंस्टेंट ग्लू के द्वारा अच्छे से फिक्स कर देता हूँ। और ध्यान रहे फ्रेंड्स इंस्टेंट ग्लू हमें इसके ऊपर ऊपर ही लगानी है, ये नहीं कि इन टर्मिनलों के अंदर की तरफ चली जाए। तो दोनों नोब हमारी अच्छे से लग गई है, देख सकते हैं, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पर ये जो LED है इसको भी हम फिक्स कर देंगे इस जगह जो कि इसका होल है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो दोनों वायर है जो कि हमने SMPS के आउटपुट में लगाए थे, तो हम इनको इस बक कन्वर्टर के इनपुट पे लगा देंगे। तो नेगेटिव वाला वायर हम लगाएंगे इस वाले पॉइंट पे और पॉजिटिव वाला इस वाले पॉइंट पे। ये देखिए यहाँ पर इनपुट लिखा हुआ है और यहाँ से जाएंगे आउटपुट। देखिए ये माइनस का आउटपुट और ये प्लस का आउटपुट। तो ये वायरिंग हो जाएगी फ्रेंड्स यहाँ से। तो चलिए कर देते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो वोल्ट मीटर है इसके अंदर देखिए टोटल 5 वायर है, 2 वायर मोटे हैं रेड और ब्लैक, और 3 यहाँ पर पतले वायर है। तो इनमें देखिए एक है ब्लैक, एक है रेड और एक है येलो। तो इनमें से ये जो पतला वाला ब्लैक वायर है इसको हम टेप लगा के बंद कर देंगे क्योंकि ये हमारे किसी भी काम में नहीं आएगा। और अब देखिए जो वोल्ट मीटर का रेड वाला वायर है इसको भी फ्रेंड्स हम इस रेड वाले वायर के साथ में इनपुट में ही लगाएंगे। तो ये मैं पहले भी लगा सकता था, लेकिन यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए जो ब्लैक वाला वायर है इसको हम कनेक्ट करेंगे माइनस आउटपुट पे। अब देखिए ये जो वोल्ट मीटर का येलो वाला वायर है इसके साथ में हम एक अच्छी क्वालिटी का रेड वाला वायर कनेक्ट करेंगे जो कि हमारा फाइनल पॉजिटिव आउटपुट रहेगा। और इन दोनों वायरों को हम कनेक्ट करेंगे फ्रेंड्स पॉजिटिव आउटपुट पर। और जो पोटेंशियोमीटर का ये रेड वाला मोटा वायर है इसके साथ में हम कनेक्ट करेंगे एक अच्छी क्वालिटी का ब्लैक वायर जो कि हमारा फाइनल नेगेटिव वायर है। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा कि मैंने रेड वाले वायर के साथ में ब्लैक वाला वायर जोड़ दिया, क्योंकि फ्रेंड्स ये यहीं पे जुड़ेगा। और यहाँ पर लगा देंगे हम टेप। अब देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों वायरों को मैं इन दोनों छेदों के अंदर से निकाल दूंगा। पॉजिटिव वाला इस तरफ रहेगा और नेगेटिव वाला इस तरफ, तो ये हमारे आउटपुट रहेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो बक कन्वर्टर है इसको मैं यहाँ पर फिक्स कर दूंगा। तो मैं इसको डबल टेप से चिपका के अच्छे से फिक्स कर देता हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से फिक्स कर दिया है। और अब देखिए यहाँ पर ये जो दोनों वायर है इनको हम अंदर की तरफ से फिक्स कर देंगे जिप टाई वगैरह लगा के। तो ये तो फिक्स हो जाएंगे फ्रेंड्स, जब हम इसको इस तरीके से रखेंगे तो थोड़ी देर में ये फिक्स हो जाएंगे। फिलहाल फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, इन दोनों वायरों पे लगाएंगे ये दोनों चिमटे। तो सारे कंपोनेंट्स फ्रेंड्स आपको इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप से मिल जाएंगे और SMPS का मैंने आपको बता ही दिया है, कंप्यूटर रिपेयरिंग शॉप से मिल जाएगी। और बिल्कुल सस्ते में ये power supply बना के हम 3000 रुपये तक बचा लेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए जल्दी से ये चिमटे लगा देता हूँ मैं पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से। और अब देखिए फ्रेंड्स, इस power supply को हम पैक कर देते हैं। तो यहाँ पर एक बात ध्यान जरूर रखना फ्रेंड्स, ये जो फैन है इसके कोई भी वायर टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर फैन आवाज़ करता रहेगा। तो देखिए वायरिंग को हमें एडजस्ट करना है इस तरीके से।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी ये power supply बनके तैयार हो गई है। और यहाँ पर ये जो फैन है ये वेंटिलेशन का काम करेगा, तो बक कन्वर्टर या फिर जो भी पीसीबी बोर्ड वगैरह है वो बिल्कुल भी हीट नहीं होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको चेक कराने से पहले यहाँ पर मैं इंगित भी कर लेता हूँ कि ये वोल्टेज का है और ये एम्पियर का। ये देखिए फ्रेंड्स, और देखिए इसको भी हम लगा देते हैं, ठीक है। तो फाइनली फ्रेंड्स हमारी ये power supply बनके तैयार हो गई है, देख सकते हैं। और अब देखिए इसके अंदर मैं पावर कोड लगाता हूँ। तो यहाँ पर लगाएंगे हम 220 वोल्ट इनपुट। तो यहाँ पर हमारी power supply ऑन हो चुकी है और देख सकते हैं फ्रेंड्स अभी ये 4.2 वोल्टेज पे है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर हम वोल्टेज इंक्रीज कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। इसके अंदर हम 0 से लेके 100 वोल्टेज तक कर सकते हैं। लेकिन हमारी ये जो कंप्यूटर की SMPS है इससे 24 वोल्ट आउटपुट जाएंगे, तो यहाँ पर हमें 24 वोल्ट तक शो होगा। और देखिए जब हमें एम्पियर बढ़ाना है तो इस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये शो नहीं हो रहा है। तो हम शो करने के लिए यहाँ पर इन दोनों को टच कर देंगे, ये देखिए। और अब देखिए एम्पियर किस तरीके से दिखाई देंगे आपको। ये देखिए इस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं, ये देखिए इस वाले पोटेंशियोमीटर के द्वारा। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिकली एक एक अप्लायंसेज पे बताता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास यूपीएस की एक battery है 12 वोल्ट की, जो कि 7.2 एम्पियर की है। तो ये power supply इसको बिल्कुल आसानी से चार्ज कर देगी। और यही नहीं फ्रेंड्स, 150 एम्पियर तक की battery को भी हम बिल्कुल आसानी से चार्ज कर सकते हैं। तो अभी देखिए 7.2 एम्पियर है, तो कोई भी battery को अगर हम चार्ज करते हैं तो उसके एम्पियर में 10 से डिवाइड कर देंगे। तो अभी देखिए 7.2 एम्पियर है, तो अगर मैं इसको 10 से डिवाइड करता हूं तो आ जाते हैं 0.72। तो हम इसको 0.72 पे सेट कर लेते हैं। ये देखिए 0.72 पे मैं सेट कर लेता हूं इसको, ये लीजिए फ्रेंड्स। और अब देखिए यहाँ पर हम सेट करेंगे इस battery को चार्ज करने वाले वोल्टेज। तो ये battery हमारी चार्ज होती है 13.8 वोल्टेज से लेके 14.4 वोल्टेज तक। तो इस तरीके से हम यहाँ पर वोल्टेज सेट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से घुमा के, ये लीजिए मैं 14.2 तक कर देता हूँ। और अब देखिए किस तरीके से हमारी battery चार्ज होगी। फ्रेंड्स जैसे ही मैं इसको battery के इस कनेक्टर पे लगाऊंगा, इन दोनों कनेक्टरों के ऊपर यहाँ पर रेड लाइट ग्लो हो जाएगी। और जैसे हमारी battery फुल चार्ज होगी, ब्लू वाली लाइट वापस से ऑन हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, ये देखिए हमने एम्पियर ऑलरेडी सेट कर ही दिया है। देखिए मैं आपको इनको टच करके बताता हूँ एम्पियर। ये देखिए 7.1 यानी कि 7.2 के लगभग हमने इसके अंदर सेट किया था, जैसा कि मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर रेड लाइट ग्लो हो चुकी है। और अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर वोल्टेज बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स 13.0 हो गए हैं, क्योंकि हमारी ये battery थोड़ी सी डिस्चार्ज है। ये देखिए मैं आपको इसके वोल्टेज भी चेक करवा देता हूँ। वैसे देख सकते हैं 13.02। और देखिए वापस से इसको मैं लगा देता हूँ चार्जिंग के लिए, तो लगभग सेम वोल्टेज है। तो फुल चार्ज फ्रेंड्स ये 13.5 से 13.8 तक हो जाती है। और देखिए किस तरीके से वोल्टेज बढ़ रहे हैं। और इसी तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हम कोई भी लिथियम battery चार्ज कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अभी देखिए यहाँ पर इसके वोल्टेज मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले। तो यह है फ्रेंड्स 2000 mAh की, यहाँ पर अभी वोल्टेज है 2.44। तो लिथियम battery को चार्ज करने के लिए हमें 4.2 वोल्टेज पे सेट करना होगा। और वैसे ये 3.7 वोल्टेज की आती है, लेकिन चार्जिंग वोल्टेज 4.2 होते हैं। और 2000 ये mAh की है, यानी कि 2 एम्पियर की। तो इसको चार्ज करने के लिए 0.2 एम्पियर की जरूरत है। तो चलिए सेट कर लेते हैं जल्दी से। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से। तो सबसे पहले मैं 4.2 पे इसको कर लेता हूँ। ये देखिए 4.2 पे कर दिया। अब देखिए एम्पियर सेट करते हैं, तो इनको मैं टच कर देता हूँ। फ्रेंड्स अगर हम इससे कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज यूज में लेते हैं और अगर उसके अंदर कभी कोई शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो ये power supply ना तो उसको ज़्यादा खराब होने देगी और ना ही हमारी power supply खराब होगी, क्योंकि इसके अंदर है प्रोटेक्शन। जैसे ही इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज शॉर्ट होगा यहाँ पर रेड लाइट ग्लो हो जाएगी। ये देखिए जैसे मैं इसको शॉर्ट करता हूँ रेड लाइट ग्लो हो चुकी है। और इसी से हम एम्पियर भी सेट कर लेते हैं। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था 0.2 एम्पियर यहाँ पर हमें सेट करना है। ये लीजिए फ्रेंड्स, अब देखिए इस battery को चार्ज करने के लिए मैं इसको होल्डर में डाल देता हूँ। और अब देखिए इन टर्मिनल्स को हम लगा लेते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी ये battery चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी अब। और यहाँ पर रेड लाइट ग्लो हो चुकी है। जैसे ही फुल चार्ज होगी यहाँ पर ब्लू लाइट ऑन हो जाएगी। तो देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पर ये देखिए किस तरीके से वोल्टेज बढ़ना स्टार्ट हो गए हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ ताकि आप यहाँ पर देख सको कि किस तरीके से वोल्टेज बढ़ रहे हैं। तो अभी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर 3.8 वोल्टेज हो गए हैं, लेकिन मैं वीडियो के लास्ट में आपको ये फुल चार्ज करके बताऊंगा। अभी फिलहाल मैं आपको और भी अप्लायंस से चेक करके बता देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर अब हम लगाएंगे ये वाली मोटर, लेकिन फ्रेंड्स ये पता नहीं कि कितने वोल्टेज की है, लेकिन हम इसको 12 वोल्ट पे सेट कर लेते हैं फ़िलहाल। ये लीजिए 12 वोल्ट पे हमने सेट कर लिया। और एम्पियर अभी देखिए इसको मैं 2 एम्पियर पे कर लेता हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अभी मुझे इसका एम्पियर भी नहीं पता है। तो 2.06 मैंने वैसे ही कर लिया है नॉर्मली। और अब देखिए इस मोटर को हम इसके साथ में अटैच करते हैं। देखना फ्रेंड्स, एक बार मैं इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ पर लगा देता हूँ एक टेप का टुकड़ा, ताकि आपको पता चले कि ये कितनी तेज़ घूम रही है। देख सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं वोल्टेज और बढ़ाता हूँ, देख सकते हैं काफ़ी तेज़ स्पीड हो गई है फ्रेंड्स इसकी। ये देखिए, एक बार मैं इसको पकड़ के देखता हूँ प्लायर के द्वारा। देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने एम्पियर तक हो गए थे यहाँ पर। फिलहाल फ्रेंड्स इसको मैं हटा देता हूँ एक बार। और अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको ये वाली मोटर चेक कराता हूँ जो कि 24 वोल्ट डीसी की है, 250 वाट और 13.4 एम्पियर की। अब देखना फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं यहाँ पर 24 वोल्टेज सेट कर देता हूँ। ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर 23.2 वोल्टेज शो कर रहा है, लेकिन इसके अंदर 24 वोल्टेज है, क्योंकि इसके आउटपुट में 24 वोल्टेज ही आए हुए हैं, तो ये थोड़ा बहुत लास्ट में कम ज़्यादा हो जाता है। अगर ये 25 या 26 होते तो 24 वोल्टेज भी यहाँ पर शो हो जाते, लेकिन फ्रेंड्स ये 24 वोल्टेज ही है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। अब फ्रेंड्स हम एम्पियर सेट करते हैं। देखिए अभी कितनी तेज़ यहाँ पर चिंगारी उठी है। और अभी तो देखना फ्रेंड्स आप, ये देखिए मैं यहाँ पर एम्पियर को बढ़ा देता हूँ। तो यहाँ पर फिलहाल फ्रेंड्स इसको मैं 10 एम्पियर पे कर देता हूँ। और आप यहाँ पर इसका करंट भी देखना फ्रेंड्स, काफ़ी तेज़ है यार। तो चलिए अब हम इस मोटर को चलाते हैं। ये हो गया इसका नेगेटिव और ये पॉजिटिव। इसको लगाने से पहले यहाँ पर मेरे को मोटर को थोड़ा सा पकड़ना होगा, मुझे पता है काफ़ी तेज़ हिलेगी यार, काफ़ी टाइट रखना पड़ेगा फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं नहीं करता तो देखना फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैं आपको टेलर दिखाता हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं फ्रेंड्स, आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये तो मैं लगाते ही हटा रहा हूँ, अगर लगा लूंगा तो ये गिर जाएगी कहीं ना कहीं, या फिर मेरा पूरा सामान बखेर देगी, या जो मल्टीमीटर वगैरह रखे हुए हैं। देखना फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स यार, इसीलिए तो मैं आपको बोल रहा था कि इसको मैं इस तरीके से पकड़ के रखूंगा। तो यार कहाँ जाएगी भाई, <laughs> लगा लेने दे यार, काफ़ी दबा के रखना होगा इसको। ये लीजिए फ्रेंड्स, तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं फ्रेंड्स हमारी जो power supply है वो कितनी पावरफुल है। और इसको बनाने के बाद में कोई दूसरी सप्लाई बनाने की ज़रूरत ही नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। तो काफ़ी तेज़ यहाँ पर चल रही है हमारी ये मोटर, लेकिन कैमरे में हो सकता है आपको कुछ अलग ही दिखा रही हो। और ये पता नहीं, मुझे आज तक पता नहीं चला कि इस तरीके से कैमरे के अंदर ऐसा क्यों शो होता है। अगर आपको पता हो तो यार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कोई भी फैन मोटर उसको चलाने पे कई बार तो उसकी स्पीड थोड़ी सी कम दिखाई देती है, कई बार वो थोड़ी थोड़ी उल्टी चलती हुई दिखाई देती है, जबकि काफ़ी तेज चल रही है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स, इसका जवाब मुझे भी देना यार, काफ़ी दिन से ढूंढ रहा हूँ। तो चलिए मैं हटा लेता हूँ इसको।
ये देखिए फ्रेंड्स, और अब देखना फ्रेंड्स, आपको मैं ये वाली चीज़ चेक करवाता हूँ। ये पता चल ही गया होगा, 775 DC motor है, सेम एम्पियर से चलाऊंगा तो ये 14 एम्पियर तक ले लेती है और 24 वोल्टेज तक सपोर्ट करती है, 12 वोल्ट से 24 वोल्टेज तक। तो चलिए लगा लेता हूँ मैं इसको और देखना फ्रेंड्स, आप देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, देखा फ्रेंड्स आपने, ये देखिए। तो अगर मैं इसको भी पकड़ के नहीं रखता तो ये भी पता नहीं कहाँ की कहाँ जाती यार। तो ये है इसकी स्पीड, मोटर की भी और power supply की भी। तो power supply का मतलब आप समझ ही गए होंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ये वाला बल्ब जो कि 12 वोल्ट का है, तो मैं इसको 12 वोल्ट पे सेट कर देता हूँ। सबसे पहले कम ही कर देता हूँ इससे भी। ये लीजिए 5.1 पे कर दिया। और यहाँ पर जो एम्पियर है उनको भी कम कर देता हूँ। तो आपको शो इसलिए नहीं हो रहे क्योंकि मैंने दोनों वायरों को टच नहीं कर रखा आपस में। ये देखिए इस तरीके से आप देखना फ्रेंड्स। तो इसको मैं 2 एम्पियर पे सेट कर देता हूँ अभी। ये लीजिए फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स कार या बाइक का बल्ब है, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ भी है इसके ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया नेगेटिव और ये हो गया पॉजिटिव। तो अभी देखिए ये कितनी धीरे जल रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने 5.2 वोल्टेज पे ही इसको सेट किया है। और देखिए जैसे ही मैं यहाँ पर वोल्टेज बढ़ाऊंगा, आप देखना फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं बल्ब की तरफ देखिएगा फ्रेंड्स, किस तरीके से यहाँ पर रोशनी होती जा रही है, तेज़ रोशनी। और ये हमने कर दिया 12.4 वोल्टेज पे, तो काफ़ी तेज़ हो गया है फ्रेंड्स यहाँ पर। ये देखिए 12 वोल्ट पे ही कर देता हूँ इसको। ये लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो फुल रोशनी के साथ में ये जल रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस battery के लिए मैंने बोला था कि इसको मैं फुल चार्ज करके बताऊंगा। जैसे ही ये फुल चार्ज हो जाएगी यहाँ पर ब्लू लाइट ग्लो हो जाएगी। तो यहाँ पर जैसे मैं इनको कनेक्ट करूंगा तो रेड लाइट ग्लो हो जाएगी। तो पहले तो मैं इसको 4.2 वोल्टेज पे सेट कर लेता हूँ और 0.2 एम्पियर पे। तो इससे हम कोई भी battery, दुनिया की कोई भी battery चार्ज कर सकते हैं फ्रेंड्स 150 एम्पियर तक की। और एम्पियर भी सेट कर देते हैं, 0.2 एम्पियर पे कर दिया है। तो चलिए लगा लेते हैं इसको। ये लीजिए, यहाँ पर रेड लाइट ग्लो हो गई है। और जैसे ही हमारी ये battery फुल चार्ज होगी यहाँ पर ब्लू लाइट हो जाएगी ऑन और power supply ऑटो कट हो जाएगी, यानी हमारी ये battery ओवर चार्ज बिल्कुल भी नहीं होगी। कोई भी battery यहाँ पर ओवर चार्ज नहीं होगी, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो चलिए इसको हम फटाफट से चार्ज होने देते हैं और वीडियो को मैं कर देता हूँ थोड़ा सा फास्ट।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी यहाँ पर battery फुल चार्ज होने वाली है और यहाँ पर आप इंडिकेशन भी देख सकते हैं, ये एलईडी अब यहाँ पर ब्लू होने वाली है। तो फाइनली फ्रेंड्स हमारी battery लगभग फुल चार्ज हो ही गई है, देख सकते हैं यहाँ पर ब्लू लाइट हो गई है। तो ये battery फ्रेंड्स यहाँ पर चार्ज हुई है 45 मिनट के अंदर, यानी कि इस power supply के द्वारा हम 18650 battery 45 मिनट से 1 आवर्स के अंदर चार्ज कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं फाइनली आपको एक चीज और चेक करवा देता हूँ और वो है हमारा गर्मियों का डीसी 12 वोल्ट का फैन। तो इसको तो मैं जल्दी से हटा देता हूँ। और अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसको 12 वोल्ट पे कर देता हूँ और एम्पियर कर देता हूँ मैं 2 एम्पियर। अब देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए 12 वोल्ट का डीसी फैन है, ये लगा दिया हमने इसका पॉजिटिव और ये लगा दिया नेगेटिव। तो देख सकते हैं बहुत ही शानदार तरीके से फ्रेंड्स हमारा ये फैन यहाँ पर काम कर रहा है। तो मेरा कहने का मतलब यह है फ्रेंड्स, कोई भी battery इसके द्वारा चार्ज करो और कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज इससे चलाओ। तो है ना फ्रेंड्स हमारी ये power supply गजब की।
I hope friends आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा, हो सकता है यार वो भी इसी तरह की power supply बनाने की सोच रहे हो। साथ ही फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये power supply कैसी लगी, और अगर आप लोगों की कोई सलाह या सुझाव हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, धन्यवाद दोस्तों।